राधे राधे, जय श्री कृष्णा। Kahani Sangrah में हमारे सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत है। दर्शकों, इस वीडियो में हम आपके लिए kartikmahatmya के 18वें दिन की कथा लेकर आए हैं। इससे पहले 17वें दिन की कथा के महात्म्य आप मेरे चैनल पर देखकर संपूर्ण kartik maah के महात्म्य का पुण्य फल प्राप्त कर सकते हैं। इससे पहले के अध्याय में जलंधर शिवजी को मोहित करने के लिए माया द्वारा पार्वती बनाकर अपने रथ से बांध लेता है। जब भगवान शिव को पता चलता है यह सब जलंधर की माया है तो वे क्रोधित होकर भयंकर रूप धारण कर लेते हैं। यह देख जलंधर के सेनापति सहित सेना भागने लगती है। क्रोधित जलंधर नंदी पर परिधि से प्रहार करता है। यह देख क्रोधित भगवान शिव चक्र से जलंधर का मस्तक धड़ से अलग कर देते हैं। यह देख सभी देवता प्रसन्न हो जाते हैं और भगवान शिव को प्रणाम कर भगवान शिव को विष्णु भगवान के मोहग्रस्त होकर वृंदा की अग्नि भस्म में लोटपोट होने का वृतांत सुनाते हैं। तब भगवान शिव देवगणों से योग माया की स्तुति की बात कहकर अंतर्ध्यान हो जाते हैं। सभी देवता योग माया की स्तुति करते हैं। तब योग माया उन्हें लक्ष्मी जी, सरस्वती जी और गौरी जी की शरण में जाने को कहती हैं। वे सभी देवियों की शरण में जाते हैं। तब सभी देवियां उन्हें कुछ बीज देकर वृंदा की चिता भस्म में बोने के लिए कहती हैं। आइए इससे आगे की कथा अब श्रवण करते हैं। नारद जी राजा पृथु से कहते हैं कि देवताओं के बीज बोने पर तीन प्रकार की वनस्पति उत्पन्न होती है। ब्रह्मा जी की सरस्वती से प्राप्त बीजों से आंवला, लक्ष्मी जी द्वारा प्राप्त बीजों से मालती और गौरी द्वारा प्राप्त बीजों से तुलसी उत्पन्न हुई। ये ही क्रमानुसार रजोगुण, तमोगुण और सतोगुण स्वभाव की थी। तब विस्मित श्री हरि विलास भाव से स्त्री रूपी वनस्पति वृंदा के रूप में तुलसी को देखा तो वह उठकर बैठ जाते हैं। कामातुर विष्णु ने जब तुलसी को प्रेम पूर्वक देखा तब उसी प्रकार तुलसी जी ने भी प्रेम पूर्वक श्री हरि विष्णु को देखा। जो बीज लक्ष्मी जी ने ईर्ष्या भाव से दिए थे उससे उत्पन्न मालती लक्ष्मी जी से ईर्ष्या करने लगी, अतः उसका अति निंदित नाम बर्बरी रखा गया। आंवला तुलसी श्री हरि विष्णु को प्रीत देने के कारण प्रीत बढ़ाने वाले हुए। जब भगवान विष्णु वृंदा के शोक को भूल गए तब देवताओं ने उन्हें प्रणाम किया। देवों द्वारा स्तुति करने पर श्री हरि विष्णु आंवले तुलसी को लेकर बैकुंठ धाम चले गए। यही वजह है कि कार्तिक व्रत में तुलसी जी के वृक्ष के साथ श्री हरि का पूजन किया जाता है। तुलसी जी श्री हरि से प्रीत बढ़ाने वाली हैं। तुलसी जी का वन सभी प्रकार के पापों को हरने वाला है। जिस घर में भी तुलसी का वास होता है वह घर तीर्थों के तुल्य होता है। जैसे उस घर में यम दूतों का भय नहीं रहता, ऐसे घर में यमराज कभी प्रवेश नहीं करते। नर्मदा नदी के दर्शन, गंगा स्नान, तुलसी वन का संसर्ग, ये तीनों ही समान फल देने वाले हैं। तुलसी जी के वृक्ष रोपने व सींचने वाले स्पर्श व दर्शन मात्र से मनुष्यों के मन, वाणी और शरीर से उत्पन्न हुए पाप स्वयं नष्ट हो जाते हैं। जो भी तुलसी की मंजरियों से श्री हरि विष्णु और भगवान शिव का पूजन करते हैं, उन्हें गर्भ के भयंकर पीड़ा सहन नहीं करनी पड़ती, अर्थात वह व्यक्ति जन्म मरण के चक्कर से सदा के लिए मुक्ति पा लेता है। इसमें पुष्कर जैसे तीर्थ, गंगा जैसी पवित्र नदी, वासुदेव जैसे देवता का इस पवित्र तुलसी के पौधे में वास होता है। तुलसी की जड़ की मिट्टी शरीर पर लेप लगाने पर यदि किसी व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है तो वह जन्म जन्म के पापों से मुक्त हो जाता, वह यम दर्शन नहीं करता। अर्थात हे राजन, वह श्री हरि विष्णु के ही परम धाम को जाता है। यह बात पूर्णतः सत्य है। तुलसी जी की लकड़ी को चंदन स्वरूप धारण करने वाले व्यक्ति को पाप स्पर्श नहीं कर सकते। हे राजन, तुलसी वृक्ष के समीप श्राद्ध करने से अच्छे पुण्य फल की प्राप्ति होती है। अतः इस पवित्र वृक्ष की छाया में पिंड दान करना चाहिए। ऐसा करने से नरक में पड़े हुए पितर पाप मुक्त होकर स्वर्ग को प्रस्थान करते हैं। जो भी माथे, हाथों तथा शरीर पर आंवलों को धारण करता है वह विष्णु स्वरूप हो जाता है। आंवले की रज, तुलसी और द्वारका की रज जो अपने शरीर पर धारण करता है वह जीवन मरण से मुक्त हो जाता है। जो स्नान के जल में आंवला तुलसी डालकर स्नान करता है उसे गंगा स्नान का पुण्य फल प्राप्त होता है। जो आंवले के पत्ते व फलों से कार्तिक मास में पूजन करता है उसे स्वर्ण, मणि और रत्नों की पूजा करने का फल प्राप्त होता है। तीर्थ, मुनि, देवता, यज्ञ कार्तिक के महीने में तुला राशि का सूर्य होने पर आंवले के वृक्ष में निवास करते हैं। जो मनुष्य द्वादशी को तुलसी कार्तिक माह में आंवले को तोड़ता है वह निंदित नरक का गामी होता है। जो कार्तिक मास में आंवले के वृक्ष के नीचे बैठकर भोजन करता है उसके संपूर्ण वर्ष भर के पाप नष्ट हो जाते हैं। जो आंवले के नीचे बैठकर पूजा करता है उसे सभी क्षेत्रों में विष्णु पूजन का पुण्य फल प्राप्त होता है। विष्णु जी की महिमा की भांति आंवला और तुलसी जी के महात्म्य को ब्रह्मा जी भी कहने में समर्थ नहीं है। आंवले और तुलसी जी के महात्म्य कथा को जो सुनता या सुनाता है वो निष्पाप होकर अपने पुरखों सहित विमान में बैठकर स्वर्ग में निवास करते हैं। इसके साथ ही आज की वीडियो को हम यहीं विश्राम देते हैं। आप व आपके परिवार पर सदा श्री हरि की कृपा दृष्टि यूं ही बरसती रहे, इसी शुभकामना के साथ अगर आपको हमारी प्रस्तुति अच्छी लगी हो तो आप हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें।